आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रतनेश सोनी, पहले मुख्य समाचार। फेस्टिवल ऑफ़ डेमोक्रेसी का आज दूसरा दिन, मतदाता जागरूकता के लिए होंगे कई कार्यक्रम। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का दो दिवसीय दौरा आज से उज्जैन में महाकाल मंदिर में करेंगे पूजा। अयोध्या मामले पर उच्चतम न्यायालय में सुनवाई आज संभव। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का फाइनल वर्षा से बाधित भारत और पाकिस्तान संयुक्त विजेता। अब समाचार विस्तार से। राजधानी में चल रहे तीन दिवसीय फेस्टिवल ऑफ़ डेमोक्रेसी का आज दूसरा दिन है। आज दिन भर मतदाताओं में जागरूकता लाने के लिए चित्रकला, रंगोली आदि प्रतियोगिताएँ तथा शाम को सांस्कृतिक संध्या का आयोजन किया जाएगा। स्थानीय एमवीएम मैदान में कल से शुरू हुए तीन दिवसीय फेस्टिवल ऑफ़ डेमोक्रेसी में मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। आज दूसरे दिन भी कार्यक्रमों का दौर चलेगा। कल तीस अक्टूबर तक चलने वाले इस कार्यक्रम के अंतर्गत साहसिक खेल hot air balloon, aero modelling, commando drill, bull ride, ATV bike, तीरंदाजी, राइफल शूटिंग तथा wall climbing, water roller, paramotor और पैरासेलिंग आदि का आयोजन किया जा रहा है। फेस्टिवल ऑफ़ डेमोक्रेसी के साथ ही तीन दिवसीय काइट फेस्टिवल भी चल रहा है, जिसमें तीन फीट से तीन सौ फीट तक की पतंगों के ज़रिए मतदाता संदेश दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता, संवेदनशीलता और राजनीतिक कौशल के कारण ही देश एक सूत्र में बंधा है। कल आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में श्री मोदी ने कहा कि राष्ट्र 31 अक्टूबर को सरदार पटेल की जयंती के अवसर पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करेगा और उसी दिन स्टेच्यू ऑफ़ यूनिटी भी राष्ट्र को समर्पित की जाएगी। प्रधानमंत्री ने कहा कि सेवा ही सबसे बड़ा धर्म है। उन्होंने कहा कि मैं नहीं, हम की भावना लोगों को निश्चित रूप से प्रेरित करती रहेगी। प्रधानमंत्री ने कहा कि जहाँ भी विश्व शांति की चर्चा होगी, वहाँ भारत का नाम और योगदान स्वर्णिम अक्षरों में अंकित दिखेगा। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी आज से राज्य के दो दिवसीय दौरे पर आ रहे हैं। श्री गांधी उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना के बाद जनसभा को संबोधित करेंगे। उनका इंदौर में रोड शो और जनसभा भी है। राहुल गांधी के दो दिवसीय दौरे को लेकर प्रदेश कांग्रेस द्वारा व्यापक स्तर पर तैयारियाँ की गई हैं। इस अवसर पर कांग्रेस के कई बड़े नेताओं के भी उपस्थित रहने की संभावना है। श्री गांधी कल आदिवासी बहुल ज़िले झाबुआ में भी आमसभा को संबोधित करेंगे। शहडोल के जिला पंचायत के सदस्य एवं कांग्रेस के पूर्व जिला उपाध्यक्ष शरद कौल तथा आम आदमी पार्टी की पूर्व राष्ट्रीय मीडिया समन्वयक सुश्री नेहा बग्गा कल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गईं। भाजपा की यहाँ जारी विज्ञप्ति के अनुसार श्री कौल प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह और पार्टी के प्रदेश प्रभारी डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे सहित पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के समक्ष भाजपा में शामिल हुए हैं। इसी तरह आम आदमी पार्टी की पूर्व राष्ट्रीय मीडिया समन्वयक सुश्री नेहा बग्गा भाजपा में शामिल हुई। उन्होंने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह के समक्ष पार्टी की सदस्यता ली। इस अवसर पर भोपाल के सांसद आलोक संजर सहित कई भाजपा नेता उपस्थित थे। प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव में मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। आम लोगों को इस अभियान से जोड़ने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों के आयोजन का सिलसिला जारी है। खंडवा ज़िले में आगामी एक नवंबर को राज्य के स्थापना दिवस समारोह के मौके पर नागरिकों को मतदाता जागरूकता संबंधी शपथ दिलाई जाएगी। इसी तरह शिवपुरी ज़िले में नोडल अधिकारियों को विधानसभा निर्वाचन कार्य हेतु सौंपे गए दायित्वों की समीक्षा की गई। इस दौरान अपर कलेक्टर ने निर्देश दिए कि निर्वाचन प्रक्रिया के दौरान समय समय पर राजनैतिक दलों एवं चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों की जानकारी देने हेतु आयोजित होने वाली स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में नोडल ऑफिसर आवश्यक रूप से उपस्थित रहें, जिससे संबंधित नोडल अधिकारी निर्वाचन संबंधी आयोग के दिशा निर्देशों की जानकारी दे सकें। उमरिया ज़िले के दोनों विधानसभा बांधवगढ़ व मानपुर में शत प्रतिशत मतदान हेतु मतदाताओं को जागरूक करने के लिए ज़िले के सभी 233 ग्राम पंचायत में स्वीप चौपाल के साथ विशेष मतदाता जागरूकता रैलियों का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए सभी ग्राम पंचायत में नोडल अधिकारी नियुक्त कर दिए गए हैं। जिला मुख्यालय उमरिया स्थित स्टेडियम में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत कल दीप जलाकर मतदान का संदेश दिया गया। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। उच्चतम न्यायालय द्वारा आज इलाहाबाद उच्च न्यायालय के 2010 के फैसले को चुनौती देने वाली कई याचिकाओं पर सुनवाई कर सकता है। उच्चतम न्यायालय ने अयोध्या में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवादित भूमि को तीन हिस्सों में बांटने का फैसला दिया था। प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता में तीन न्यायाधीशों की पीठ इस मामले में दायर अपीलों की सुनवाई करेगी। उच्चतम न्यायालय ने पिछले महीने उन्नीस सौ चौरानवे के अपने फैसले की टिप्पणियों पर पुनर्विचार करने के मुद्दे को पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ को भेजने से इनकार कर दिया था। उच्च न्यायालय ने उन्नीस सौ चौरानवे के फैसले में कहा था कि मस्जिद इस्लाम का अभिन्न हिस्सा नहीं है। ये मुद्दा उस समय उठा था जब तीन न्यायाधीशों की पीठ इलाहाबाद उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ दायर याचिकाओं की सुनवाई कर रही थी। आदर्श आचरण संहिता लगने के बाद 6 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2018 तक प्रदेश में कानून एवं सुरक्षा व्यवस्था कायम रखने के लिए इक्कीस हज़ार दो सौ बयालीस गैर जमानती वारंट तामील करवाए गए हैं। साथ ही एक हज़ार नौ सौ सत्ताईस अवैध हथियार जब्त किए गए हैं और दो लाख चौंतीस हज़ार छह सौ सत्रह शस्त्र थानों में जमा कराए गए हैं।
प्रदेश में तिरपन हज़ार पाँच सौ तीन व्यक्तियों पर प्रतिबंधात्मक कार्रवाई की गई है। संपत्ति विरूपण के अंतर्गत चौदह लाख तिरतालीस हज़ार तीन सौ छियालीस प्रकरण पंजीबद्ध किए गए हैं, जिनमें से तेरह लाख पंचानवे हज़ार आठ सौ तिरतालीस प्रकरणों में कार्रवाई की गई है। शासकीय संपत्ति विरूपण में ग्यारह लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ पचपन प्रकरण पंजीबद्ध कर ग्यारह लाख सात हज़ार एक सौ साठ प्रकरणों में कार्रवाई की गई है। निजी संपत्ति विरूपण के अंतर्गत तीन लाख छह हज़ार नौ सौ इक्यानवे प्रकरण पंजीबद्ध कर दो लाख अट्ठासी हज़ार छह सौ तिरासी प्रकरणों में कार्रवाई की गई है। वाहनों के दुरुपयोग पर सात हज़ार छह सौ तिरासी प्रकरण पंजीबद्ध किए गए हैं। ओमान के मस्कट में कल रात एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता में भारत और पाकिस्तान को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया। भारी वर्षा के कारण फाइनल मैच खेला नहीं जा सका। दोनों पक्ष के कोच की सहमति से यह निर्णय लिया गया। मौजूदा चैंपियनशिप भारत बिना कोई मैच हारे प्रतियोगिता के राउंड रॉबिन चरण में तेरह अंकों के साथ शीर्ष पर रहा। सेमीफाइनल में आज उसने, कृपया से दोबारा सुन लें। सेमीफाइनल में उसने जापान को तीन दो से हराया। इससे पहले भारत और पाकिस्तान दो दो बार इस प्रतियोगिता का खिताब जीत चुके हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आम आदमी पार्टी ने अपने प्रत्याशियों के समर्थन में राज्य के विभिन्न हिस्सों में प्रचार अभियान शुरू कर दिया है। इसी क्रम में कल ग्वालियर में दिल्ली सरकार के कैबिनेट मंत्री और प्रदेश प्रभारी गोपाल राय ने जनसभा को संबोधित किया। अनूपपुर में निर्वाचन प्रक्रिया सुव्यवस्थित रूप से संपन्न कराने हेतु प्रथम प्रशिक्षण दिया गया। प्रशिक्षण में अनुपस्थित रहने वालों को कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा कारण बताओ नोटिस जारी कर उक्त सभी को तीन दिवस के भीतर अपना जवाब प्रस्तुत करने के लिए आदेशित किया गया है। मुरैना ज़िले के बानमोर इंडस्ट्रियल एरिया में सर्जिकल रुई बनाने की फैक्ट्री में आग लग गई। इस पर काबू पाने के लिए मुरैना ज़िले की दमकलें वहाँ भेजी गईं। शहडोल ज़िले के बुढ़ार में सीमा सुरक्षा बल और स्थानीय पुलिस के जवानों ने फ्लैग मार्च कर भयमुक्त मतदान का संदेश दिया। मार्च नेहरू कॉलेज तिराहे से शुरू हुआ और अमलाई चौक पर समाप्त हुआ। इस दौरान प्रत्येक वार्ड में फ्लैग मार्च के ज़रिए लोगों को सुरक्षा का भरोसा दिलाया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। फेस्टिवल ऑफ़ डेमोक्रेसी का आज दूसरा दिन, मतदाता जागरूकता के लिए होंगे कई कार्यक्रम। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का दो दिवसीय दौरा आज से उज्जैन में महाकाल मंदिर में करेंगे पूजा। अयोध्या मामले पर उच्चतम न्यायालय में सुनवाई आज संभव और एशियन हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का फाइनल वर्षा से बाधित भारत और पाकिस्तान संयुक्त विजेता। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।